तो वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी के अपने चैनल SKM STUDY पर फिर स्वागत है। Very very most important video आपके लिए होगी। इंपॉर्टेंट क्यों है अभी आपको पता चल जाएगा, सारी चीजों को डिस्कस करेंगे, बस आप हमारे साथ बने रहेंगे तो ठीक है। चलिए देखिए, इसे पढ़ने के वाले आपको अच्छी तरीके से बताएंगे और समझाने का प्रयास करेंगे। आपको मैथ के उन क्वेश्चंस को बताएंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, पूरा सॉल्व करके आपको बताएंगे, ठीक है। उससे पहले जान लीजिए, जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ नए जुड़ेंगे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर देंगे, लाइक कमेंट और शेयर कर देंगे। साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लेंगे ताकि जो भी वीडियो की नोटिफिकेशन होगी आपके स्क्रीन पर तुरंत ही आ जाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले आप जान लीजिए इसकी Pdf आपको कहाँ मिलेगी, SKM study Telegram channel पर और SKM study classes dot com website पर, ठीक है। चलिए अब आपको सवालों को कुछ बताते हैं जो आपके लिए एग्जाम, जो आपके लिए महत्वपूर्ण है और आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझाएंगे, एक एक पॉइंट आपको समझाएंगे। यहाँ पे आपका एक सवाल पूरे आपके चैप्टर को समाप्त भी कर सकता है, क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको हम बताएंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बिंदुओं को बताएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए आपके सामने एक प्रश्न आ गया है। यह प्रश्न क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अवकलन से प्रश्न लाया गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए होगा। देखिए क्या करा है कि यदि x बराबर tan इनवर्स टी, क्या करा है, यदि x बराबर tan इनवर्स टी तथा y बराबर t sin 2t, क्या y बराबर t sin 2t, तो dy by D x का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसका मान ज्ञात करना है आपको, dy by D x का मान ज्ञात करना है। देखिए दिया क्या है, पहले आपको सॉल्व करने का तरीका आपको निकालना है, कैसे सॉल्व करेंगे इसको। सबसे पहले इसमें देखेंगे दिया क्या है हमारा, मान लीजिए दिया क्या है, x बराबर tan इनवर्स x दिया, tan इनवर्स t दिया है, ठीक है। क्या दिया है, tan इनवर्स t दिया है। अब हम एक चीज आपको बताते हैं, देखिए d y by d x, d by d x tan inverse x का जो फार्मूला होता है वो one upon x, one plus x square होता है, ठीक है। अब इसी फार्मूले से इसको सॉल्व करेंगे, थोड़ा इसको समझेंगे और अच्छी तरीके से, ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखेंगे x बराबर क्या है, tan इनवर्स t है, ठीक है। अब इसका क्या कर देते हैं हम, t के सापेक्ष क्या कर देंगे, देखिए यहाँ पे t है ना, तो t के सापेक्ष क्या कर देंगे, अवकलन करने पर t के सापेक्ष, t के सापेक्ष दोनों पक्षों का क्या कर देते हैं हम, दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का अवकलन करने पर, क्या करने पर, अवकलन करने पर। अब चलिए इसका अवकलन कर देते हैं और आपको अच्छी तरीके से समझाते हैं। देखिए जब इसका अवकलन करेंगे तो t के सापेक्ष करेंगे dx अपान dt हो जाएगा बराबर d by d x tan inverse t, ठीक है। अब t के सापेक्ष इसका करेंगे अवकलन तो क्या हो जाएगा, one upon one plus t square, ठीक है। क्या हो जाएगा, dx अपान dt का मान कितना हो जाएगा, one upon one plus t square हो जाएगा, ठीक। अब देखेंगे एक चीज और आपको दिया है, क्या दिया है, एक चीज तो हमको निकाल गया। अब देखिए एक चीज और दिया है हमारा, क्या दिया है, y बराबर t sin 2t, ठीक है। अब देखिए इसको भी थोड़ा सॉल्व करेंगे और आपको अच्छी अच्छी तरीके से बताने का प्रयास करेंगे। तो इसमें देखिए एक फार्मूला आपको लगेगा, D by d x first into second, ठीक है। जब इसका करेंगे अवकलन करेंगे तो फर्स्ट इंटू सेकेंड का अवकलन, ठीक है, प्लस सेकेंड इंटू फर्स्ट का अवकलन, ठीक है। तो इस तरीके का फार्मूला आपको लगाना होगा। अब देखेंगे इसमें रखेंगे, पहले फर्स्ट को लिखेंगे, यहाँ पे फर्स्ट को लिख लिया, फिर d by d x sine two t रखेंगे, क्या लिखेंगे, साइन टू टी, ठीक है, साइन टू टी प्लस, अब देखिए सेकंड वाले को लिखेंगे, सेकंड वाला क्या है, साइन टू टी है, साइन टू टी। अब इंटू में देखिए क्या है हमारा, डी बाई टी के साथ, टी के सापेक्ष कर रहे हैं ना हम, किसके सापेक्ष, टी के सापेक्ष करेंगे तो डी बाई टी होगा, यहाँ पे क्या होगा, डी बाई डी टी होगा, ठीक है, डी एक्स नहीं होगा, यहाँ पे भी डी बाई डी टी होगा, ठीक है, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, डी बाई डी टी हो जाएगा, ठीक। चलिए अब देखेंगे इसको सॉल्व करेंगे तो d by d t into t हो जाएगा, ठीक। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले क्या निकालेंगे, टी को ऐसे ही रखेंगे, इसका करेंगे तो two sine t into cos t, ठीक है। अब यहाँ पर साइन टू टी का देखेंगे, ध्यान से देखेंगे, ये फार्मूला इसको नहीं लगाना है, थोड़ा इसमें रॉन्ग हो गया। अब देखेंगे यहाँ से क्या करेंगे, टी इंटू इसका करेंगे तो कॉस टू टी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, cos two t into two t का फिर से करेंगे तो क्या बचेगा, टू बचेगा, और टी का क्या हो जाता है, वन हो जाएगा, ठीक है। प्लस साइन टू टी को ऐसे ही रखेंगे, ठीक है, इंटू इसका करेंगे यानी कि डी बाई डी एक्स का क्या होता है, डी बाई डी टी का मान कितना होगा, वन होगा, या d by d x into x का जो अवकलन होगा क्या होगा, वन के बराबर होगा, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे तो क्या हो जाएगा, two t into cos t, cos two t plus sine two t, ठीक, आपका ये हो जाएगा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब हम दोनों समीकरणों का क्या कर देते हैं, भाग दे देंगे। मान लीजिए समीकरण हमारा एक है, ये ये हमारा क्या निकल कर आया, d y by d t, ठीक है, d y by d t, और यहाँ पर भी हमारा d x upon d t निकल कर आएगा, क्या निकल कर आएगा, d x upon d t निकल कर आएगा, समीकरण नंबर एक, ठीक। अब इन दोनों समीकरणों का क्या कर देंगे, भाग दे देंगे, तो क्या हो जाएगा देखेंगे, d y by d x upon d x upon d t upon d y by d t, ठीक, बराबर में क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा आप लोग, one upon one plus one plus t square, क्या हो जाएगा, one upon one plus t square, ठीक है, भागे इसको लिख लेंगे two t into cos two t plus sine two t, ठीक है, ये हो जाएगा। बराबर में इसको लिखेंगे तो बराबर में क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा इसको, बराबर में क्या हो जाएगा, ध्यान से आप देखेंगे तो क्या निकल कर आएगा, यहाँ पर भी आपका ये वाला पार्ट कहाँ चला जाएगा हमारा, ये वाला पार्ट हमारा कहाँ चला जाएगा, ऊपर।
यहाँ पे देखिए d x upon d y निकालना है तो क्या आएगा यहाँ पे, यहाँ पे देखेंगे तो क्या आएगा, क्या आएगा यहाँ से अगर देखते हैं तो, तो देखिए बचेगा क्या यहाँ पे, बचेगा हमारा वन अपान में one plus t square into two plus cos two t into sine two t, क्या बचेगा प्लस साइन टू टी, ठीक है। अब देखिए ध्यान से देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा यहाँ पे, ठीक है। देखिए हमारा मान किसका आया था, d x upon d y का आया था, हमें निकालना किसका मान है, d y by d x निकालना है, ठीक है। तो इसका मान कितना आया था, one plus t square into two t into cos two t plus sine two t आया है, ठीक है। क्या है, साइन टू टी आया है, यहाँ वन अपान में है, ठीक है। अब इसको हम पलट देंगे तो d y by d x क्या निकल कर आएगा हमारा, one plus t square into two t cos two t plus sine two t, ये आपका आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन हो जाएगा। तो आपका आंसर ये निकल कर आएगा। आई होप आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। चलिए क्वेश्चन और कर लेते हैं जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। देखिए आपके सामने क्वेश्चन और है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी है और आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या है, integration one two three cos log x upon x d x का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। अगर यहाँ देखिए सॉल्व करने का तरीका क्या होगा, हमें ऐसी चीज यहाँ मानेंगे जो कि हमारा काम आसान हो जाए, जिसका इंटीग्रेशन हमें सरल हो जाए करना, ठीक है। देखिए यहाँ पे मानेंगे क्या, हम मान लेते हैं लॉग एक्स बराबर क्या मान लिए, टी मान लेते हैं, ठीक है। अब इसका हम टी के सापेक्ष अवकलन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, डी एक्स अपान, यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर इसका हम एक्स सापेक्ष अवकलन निकाल दें तो क्या हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, one upon x d x बराबर क्या हो जाएगा, डी टी, ठीक, क्या निकल कर आएगा, डी टी निकल कर आएगा। या हम इसको एक तरीके से और लिख सकते हैं, इसका ना आपको लिख लेना है, ठीक है। अब देखिए जब हमारा, जब यक्स बराबर एक होगा तब टी बराबर क्या होगा, लॉग वन, ठीक। अगर हम x बराबर वन रख दें तो t बराबर हमारा क्या निकल कर आएगा, लॉग वन आएगा इस समीकरण से, ठीक है। इस समीकरण में अगर हम x का मान कितना रख दें, वन रख दें तो लॉग वन आएगा, ठीक है। लॉग वन बराबर कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। अब देखेंगे यदि x बराबर क्या लग दे, तीन रख दें इसमें तो लॉग थ्री आएगा, ठीक है, लॉग थ्री आएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लॉग थ्री आएगा, ठीक है। तो ये अपर लिमिट इसमें क्या बन जाएगी, जीरो बन जाएगी, और लोअर लिमिट कितना बन जाएगी, जीरो बन जाएगी। अपर लिमिट कितना बन जाएगी हमारी, कितना बन जाएगा अपर लिमिट हमारा, अपर लिमिट हमारा बन जाएगा लॉग थ्री बन जाएगा। तो यहाँ पे चूंकि क्या लिखेंगे, वन टू लॉग, यहाँ जीरो हो जाएगा, zero to log log three, बराबर इंटू में क्या हो जाएगा कॉस, कॉस देखिए लॉग एक्स, क्या log x upon x d x. अब यहाँ पे मान रख देंगे हम, मान क्या रखेंगे जीरो टू लॉग थ्री, क्या रखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हमने रखना है लॉग एक्स जगह कितना रखना है टी रखना है, तो क्या हो जाएगा cos t, cos t into देखिए वन अपान एक्स है ना, तो इसको मतलब क्या हो जाएगा हमारा डी टी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसका आ, क्या कर दें हम, आ, समाकलन कर देंगे तो क्या निकल कर आएगा हमारा, ध्यान से देखेंगे इसको, अगर समाकलन इसका करेंगे तो sine t into zero to log three, क्या जीरो टू लॉग थ्री, ठीक है। चलिए जीरो टू लॉग थ्री, अब देखेंगे इसमें क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्या हो जाएगा, ध्यान से आप समझेंगे इसमें तो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। क्या हो जाएगा साइन, साइन आ, हमारा क्या हो जाएगा upper limit log three minus sine, sine zero, ठीक है, क्या हो जाएगा साइन जीरो। अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या निकल कर आएगा, इसका मान पूरा क्या होगा जीरो हो जाएगा, क्या निकल गया साइन लॉग थ्री, इसका आंसर निकल कर आएगा। Very very most important question आपके लिए हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर कितना निकल कर आया, लॉग थ्री निकल कर आया। ये आपके मैथ के बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। अगर आपको जो भी समझ में नहीं आया कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, ठीक है। तो इसमें आपको फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तक लिए, तब तक के लिए। अब देखिए यहाँ पर एक चीज और आप करेक्शन कर लीजिए, यहाँ पे आपको कर लेना है टू मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए आगे आपको बताएंगे और अगले वीडियो में आपको इसी अच्छी वीडियो आपके लिए लाएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।